Hello friends, welcome to Shikha's garden. आप लोगों को आज मैं दिखाने वाली हूँ गार्डन का समर का जो है वो बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, ये है portulaca. इस portulaca का शेड देखिए आप लोग कितना प्यारा और डिफरेंट है। और साथ ही में यहाँ पर एक देखिए पिंक में वाइट स्ट्रिप, ये शायद कैमरे में उतने अच्छे से फोकस नहीं हो पा रहा है, लेकिन ये जो है बहुत ही डिफरेंट कलर का डिफरेंट पिंक है एक। आ, ये देखिए। और इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसको थोड़ा सा अरेंजमेंट जो है वो कर रखा है, ये देखिए यहाँ पर, और काफ़ी अच्छा खिल रहे हैं। और सबसे अच्छी बात ये है कि इतने हार्श समर में भी अगर आप इनको कभी पानी देना भूल जाएं या ये दिन भर भी धूप में रहेंगे तो भी ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। देखिए कितनी अच्छे तरीके से खिल रहे हैं। ये यहाँ पर इस तरीके से मैंने लगा रखा और ऊपर आप देखेंगे तो हैंगिंग में भी मैंने सारे जो portulaca है वो लगा रखे हैं। काफ़ी अच्छी तरीके से खिलना भी स्टार्ट हो गए हैं। इनकी कटिंग लगाए मुझे एक महीने के लगभग हो चुके हैं। और पूरे गार्डन में यहाँ वहाँ छोटे छोटे पॉट्स में ना मैंने इनको रख दिया है, क्योंकि समर में जब गार्डन थोड़ा सा सूखा सूखा सा दिखने लगता है तो इनके कारण गार्डन में थोड़ी सी ग्रीनरी भी बनी रहती है और ये समर में भी काफ़ी अच्छा खिलते हैं। देखिए यहाँ पर एक और शेड मैं आपको दिखाती हूँ मेरे कलेक्शन में। ये जो है आ, cream creamish yellow and pink का कॉम्बिनेशन है। ये बहुत ही खूबसूरत और यूनिक लगता है मुझे। और देखिए इसमें कभी-कभी ऐसे प्लेन येलो और प्लेन पिंक इस तरीके के फ्लावर भी आते हैं, तो इनमें वेरिएशन बना रहता है। इधर साइड में देखिए ये वाला कलर, और ये भी एक डिफरेंट सा पिंक है। जैसे वहाँ पर पिंक में वाइट स्ट्रिप थी, ये येलो में अभी थोड़ा सा मैच्योर फ्लावर में इसमें और वेरिएशन दिखेगा। ये बॉर्डर में वाइट की स्ट्रिप्स रहती हैं और ये काफ़ी खूबसूरत सा डार्कर पिंक है। और ऐसे ही उधर कुछ और मैंने लगा रखे हैं, वो भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए, ये मैंने आप लोगों को पहले भी दिखाया था, जो स्टैंड के बीच में गैप बचता है वहाँ पे मैं ऐसे ग्रो बैग में इनको लगा के रख देती हूँ। तो इनको आ, सीज़न निकलने के बाद इनको हटाना भी काफ़ी आसान होता है। इनको ट्रिम करके एक बार मैं उधर कॉर्नर में रख देती हूँ तो ये फिर से अच्छा परफॉर्म करने लग जाते हैं। इसको हम बोलते हैं रानी कलर डार्क मेजेंटा, और ये थोड़ा सा गाजरी एंड रेड उस तरीके का कुछ है। ये ऑरेंज भी नहीं, रेड भी नहीं, डार्क पिंकिश और ये क्रीम। तो यहाँ पे ये जो कॉर्नर है काफ़ी अच्छा सा कॉन्ट्रास्ट जो है वो क्रिएट करता है। और persuline और portulaca की सबसे अच्छी बात ये है कि ये प्लांट जो है वो ज़रा सा भी केयर नहीं मांगते हैं। आप पुरानी सॉइल के जो आपके पॉट खाली होते हैं सीजनल फ्लावर में ब्लूमिंग होने के बाद में, उनमें भी आप इनकी कलम लगा देंगे बिना कोई खाद डाले, बिना मिट्टी चेंज किए, तो भी ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म करते हैं। बहुत हार्डी प्लांट्स होते हैं। मैंने तो ऐसे छोटे छोटे कटोरों में भी इनको लगा दिया है। ये हमारे यहाँ रोड साइड में, ये देखिए, ये तो नर्सरी पॉट है। तो अभी काफ़ी प्लांट जो है मेरे ऐसे रेडी हैं। ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हो गई है। एक महीने पहले मैंने कटिंग लगा दी थी, थोड़े वीड्स वगैरह मुझे निकालने पड़ेंगे यहाँ से। अब जहाँ पर भी गार्डन मुझे खाली खाली लगेगा मैं इन छोटे छोटे कटोरों को वहाँ पर सेट कर दूँगी और फिर ये वहाँ पर खिलने लग जाएंगे। बस एक ही चीज़ का ध्यान रखना होता है कि इन्हें धूप अच्छी चाहिए होती है, वो अच्छी मिले तो फिर ये आपके गार्डन में मैजिक क्रिएट कर देंगे।
तो ये है और बहुत ही लेस केयर प्लांट है तो लगाने में भी इजी है। इसकी कटिंग्स भी काफ़ी लंबी लंबी हो गई हैं, बहुत सारी कटिंग्स तो मेरी सेल भी हो गई हैं इसमें। और ये मैंने ऐसे एक्स्ट्रा प्लांट को छोटे छोटे पैकेट्स में भी लगा के रख दिया था लास्ट ईयर, वो भी काफ़ी अच्छे ग्रो हो गए। और आप लोगों से बात करते करते इसकी एक कटिंग टूट के मेरे हाथ में भी आ गई है। इसको मैं ऐसे ही कहीं लगा दूँगी तो ये वहाँ पर भी ग्रो होने लग जाएगा। ये ये है persuline और portulaca ज़रूर लगाइए गर्मियों में अपने गार्डन में, बहुत अच्छा लुक देंगे आपके गार्डन को और बहुत इजी टू ग्रोइंग प्लांट है। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy gardening.